नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल लीलियम एंड कंपनी पर मेरा नाम है सिल्वानुस मसी और आज मैं लाया हूँ आपके लिए बेहत महत्मोंड वीडियो आज हम बात करेंगे लीलियम फसलों में लगने वाले रोगों, उनके लक्षणों और उनके उप्चारों के बारे में लीलियम फसलों की खेती करने वाले किसान और बागमानी के शौकीनों के लिए यह जानकारी बेहत महत्मोंड है क्योंकि सही जानकारी और सही समय पर कदम उठाने से आप अपनी फसल को बचा सकते हैं और उसे बहतर तरीके से बढ़ा सकते हैं इस वीडियो में हम निमलिकित बिंदों पर चर्चा करेंगे पहला लीलियम फसलों में आम तोर पर लगने वाले रोग दूसरा इन रोगों के लक्षन कैसे पहचाने और तीसरा जो की सबसे महत्मूर्ण है इन रोगों का प्रभावी उप्चार कैसे करें वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और हाँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना बुले तो चलिए शुरू करते हैं और जानते है कि कैसे आप अपनी लीलियम फसल को स्वस्थ और हरा-भरा रख सकते हैं लीलियम फसलों में आम तॉर पर लगने वाले रोगों में सबसे पहला रोग है बल्ब रॉट या स्केल रॉट जैसा कि आप चितर में देख सकते हैं बल्ब रॉट या स्केल रॉट के प्रमुख लक्षण है बल्ब के अधार का सरना या बल्ब पर काले या भूरे रंग के धब्बे दिखाई देना बल्ब रॉट या स्केल रॉट के कारण पौधा मुझाने लगता है और पौधे की विर्दी डुख जाती है और इसकी पत्तियां पीली पड़ जाती है आईए इसके कारण हो जानते हैं बल्ब रॉट आम तोर पर मिट्टी में मौझूद फफून जैसे की फ्यूजेरियम और राइजोक्टोनिया के कारण होता है अच्यदिक नमी और खराब जलनिकासी भी इस रोग को बढ़ावा देती है स्केल रॉट आम तोर पर फफून संक्रमन है जो की बॉट्रिटिस और स्कले रोट टीनिया के कारण होता है खराब भंडारण की इस्तिती में और ज्यादा हुमिडिटी इस रोग को बढ़ावा देती है अब आईए इसके उप्चारों के बारे में जानते है स्केल रोट या बल्ब रोट के उप्चार के लिए आपको निमलिकित बिंदों का ध्यान रखना होगा जिनमें सबसे पहला है स्वस्थ बल्बो का चैन करें और उन्हें संक्रमित बल्बो से दूर रखें दूसरा है बल्बो को लगाने से पहले उन्हें फफून्द नाशी यानि के फंजी साइट से उप्चारित करें तीसरा है मिट्टी में अच्छी जन निकासी सुनिशित करें ताकि पानी का जमाओ ना हो चौथा है प्रभावित स्केल्स को हटा दें और स्वस्थ स्केल्स को फफून्द नाशी से उप्चारित करें पाचवा पॉइंट बल्बो को सूखी और ठंडी जगे पर इस्टोर करके रखें छटा पॉइंट है संक्रमित पौधों को हटाएं और नश्ट करें ताकि रोग और अध्यदिक ना पहले साथवा पॉइंट है ठेती की पूरी अध्यदि के दौरान विट्टी का तापमान यत्था संभव कम रखें क्योंकि ज़्यादा तापमान बढ़ने पर भी इन रोगों का फैलाव अत्यदिक होता है इन कुछ उपायों को अपना कर आप बल्ब और स्केल रोट से अपनी लीलियम पसल को बचा सकते हैं और स्वस्त पौधों की प्राप्ति कर सकते हैं लीलियम पसलों में आप तोर पर लगने वाले रोगों में दूसरा सबसे बड़ा रोग है रूट रोट जैसा कि आप इस दिखाए गए चित्र में देख सकते हैं इसके प्रभुक लक्षण है जड़ों का रन बदलना एक स्वस्त बल्ब की जड़े सफेद होती हैं लेकिन रूट रोट होने पर विभूरे या काले रनकी हो जाती है पौधों की पतियां पीली और मुर्जाई हुई दिखती है पौधा बढ़ना बंद कर देता है और कमजूर दिखने लगता है और पौधों की पतियां समय से पहले गिरने लग जाती है आईए रूट रोट के पीछे के कारण को समझते है इसका सबसे बड़ा कारण है अठ्यधिक जल भराओ अठ्यधिक पानी देने से मिट्टी में जल भराओ हो जाता है जिससे जड़े संदने लगती है खराब जल निकासी मिट्टी की जल निकासी शमता खराब होने से जड़े लगातार गिली रहती है जो root rot का कारण बनती है फंगस और बैक्टिरिया फाइटोप्थोरा, पीथियम और राइजोक्टोनिया जैसे फंगस और बैक्टिरिया जड़ों में संक्रमण करके root rot का कारण बनते है अब आईए इसके प्रभावी उपचार को जानते है इसके उपचार के लिए हमें जल निकासी में सुधार करना चाहिए मिट्टी की जल निकासी शमता को सुधारें गमलों के नीचे छेट करें ताकि अत्रिक्त पानी निकल सके कम पानी देना पौधे को जरूरत के अनुसार ही पानी दे और मिट्टी को सूखा रखे पंजिसाइड का उप्योग करना प्रभावित पौधों पर उचित पंजिसाइड का चिड़काव करें ताकि यदि उनमें फंगस है तो वो कंट्रोल हो सके और यदि पौधा स्वस्थ है तो उसमें फंगस ना हो सके सडी हुई जड़ों को हटाना पौधे को गमले से निकाल कर सडी हुई जड़ों को काट दे और ताजे मिट्टी में पुनह लगाएं स्वस्थ मिट्टी का उप्योग करना पौधे को स्वस्थ और संक्रमित मुक्त मिट्टी में लगाए इसमें कुछ साउधानिया भी रखनी चाहिए आईए उसके बारे में बात करते हैं समय समय पर निरिक्षन करना पौधे की नियमित रूप से जाँच करें ताकि शुरुवाती लक्षनों को पहचाना जा सके और उसे समय पर उपचारित भी किया जा सके एक संतुलिक खाद देना पौधों को संतुलिक खाद दें ताकि उनकी प्रति रोधक शमता बढ़ सके और वे खुद बखुद ऐसे संक्रमण से लल सके वातावरण का ध्यान रखें पौधों को ऐसी जगे रखें जहां परियाब धूप और हवा का प्रभाह हो तो ये कुछ उपाय का पालन करके आप लेलियम पौधों को रूप रोट से बचा सकते हैं और उन्हें स्वस्त बना सकते हैं लेलियम पचलों में आम तोर पर लगने वाली बीमारियों में तीसरी सबसे बड़ी बीमारी है लीप स्पॉट जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं लीफ स्पॉट के प्रमुक लक्षन है पत्तियों पर छोटे-छोटे काले, भूरे या पीले रंके धब्बे दिखाई देना प्रभावित पत्तियां समय से पहले गिरने लगती हैं दब्बे सूकर पत्तियों को भंगुर या कमजोर बना देते हैं और यही प्रभावित पत्तिया मुर्जा जाती हैं और पौधा कमजोर दिखने लगता है आईए इसके प्रमुक कारणों को जाते हैं लीफ स्पॉट का मुख्य कारण पंगस जनित रोग जैसे बोट्राइटिस और बैक्टिरिया जैसे जेन्तो मोनास होते हैं पौधों की पत्तियों पर अत्यदिक नमी होने से पंगल संक्रमण का खत्रा बढ़ जाता है पौधों की कटाई या छटाई के समय जो उपकरन यूज किये जाते हैं उनके कारण भी रोग पहलता है पौधों की बीच परियाथ हवा का प्रवा ना होने से लीफ स्पॉट का जोखिम काफी जादा बढ़ जाता है अब आईए लीफ स्पॉट के रभावी उप्चारों के बारे में जानते हैं लीफ स्पॉट के उप्चार के लिए हमें सबसे पहले संक्रमें पत्तियों को खटा देना चाहिए ताकि रोगों का प्रसार और दूसरे पौधों तक ना हो सके हमें उचित पंजिसाइट का उप्योग करना चाहिए ताकि जिन पौधों में लीफ स्पॉट का रोग है उसे कंट्रोल किया जा सके पौधों को सुभह के समय पानी देना चाहिए ताकि पत्तियां दिन बर में सूख जाए और उन पर किसी भी प्रकार की नमी मौझूद ना हो क्योंकि अगर पौधों पर या पौधों की पत्तियों पर नमी मौझूद होगी तो उसके कारण लीफ स्पॉट का खत्रा काफी जादा पड़ता है पौधों की परियापत दूरी रखना चाहिए ताकि हावा का प्रभा अच्छा हो सके और पौधों की कटाई या छटाई के समय जो उपकरण यूज किये जाते हैं उन्हें अच्छे तरह से साफ कर देना चाहिए और किटानू रहित कर देना चाहिए ताकि उन उपकरणों क के दोरा पौधों में एक स्पोर्ट की बीमारी ना पहले इस बीमारी के प्रति हमें कुछ साउधानिया भी बरती चाहिए जैसे कि समय समय पर हमें निरिक्षण करते रहना चाहिए ताकि शुरुवाती लक्षणों को पहचाना जा सके एक संतुलिक खाद पौधे को देनी चा हमें ऐसे पौधे नहीं चुलने चाहिए जिसमें पहले से ही लीव स्पोर्ट जैसी बीमारिया या उसके लक्षण दिख रहे हो और मिट्टी की जल निकासी शमता को सुधारना चाहिए ताकि पानी रुखने का खत्रा ना हो यह सारी साउधानिया बरत कर और प्रभावी उ वाइरल रोगों के बारे में तो सबसे पहले इसके लक्षण को जानते हैं वाइरल रोगों के लक्षण जो है उनमें पत्तियां उपर पीले या हरी रंग के दपे या धारिया या पैच दिखाई देने लगते हैं और पौधों की विर्दी आसामाने और वीक्रत हो जाती है पौदे की पत्या मुर्जा जाती है और उनका रंग बदल सकता है फूलो का रंग आसामाने हो सकता है और उनमें धब्बे दिखाई दे सकते हैं पौदे कमजोर और बीमार दिखने लगते हैं वाइरल रोग से ग्रसित पौदे का चित्र आप अपने वीडियो स्क्रीन पर देख सकते हैं अब बात करते हैं वाइरल रोगों के पीछे होने वाले कारणों की इसके पीछे सबसे बड़े कारण जो होते हैं हमें सबसे पहला है संक्रमित पौद सामगरी संक्रमित कंद, बीच या अन्य बहुत सामग्री से वाइरस फैल सकते हैं दूसरा है कीटों के दोरा संक्रमण एफेट्स, थ्रिप्स और माइट्स जैसे कीट वाइरस के वाहख होते हैं और पौधों को संक्रमित कर सकते हैं मानविय क्रियकलाप पौधों की कटाई चटाई या अनेगति विदियों पे दोराद संक्रमित उपकरणों का उपयोग करने से भी वाइरस फैल सकता है अब हम बात करते हैं वाइरल रोगों के उपचारों के बारे में वाइरल रोगों का कोई विजिस्ट उपचार नहीं होता है लेकिन कुछ उपायों को अपना कर आप संक्रमण को नियंतरित कर सकते हैं जिसमें सबसे पहला उपाय है संक्रमित पौधों को हटाना संक्रमित पौधों को हटा दे और नश्ट कर दे ताकि वाइरस का प्रचार आगे और पौधों में ना हो सके कीटों को नियंद्रण करना इफेट, ट्रेप्स और अन्य कीटों का नियंद्रण करें इसके लिए कीट नाशकों का भी उप्योग अवश्य करे स्वच उपकरण का उप्योग करना पौधों की कटाई या छटाई के समय में उप्योग किये जाने वाले उकरणों की अच्छी तरह से सफाई कर ले और उन्हें कीटाडू रहित कर ले स्वस्थ पौध सामगरी को उप्योग करना पौधों को लगाने के लिए स्वस्थ और रोगमुक्त सामगरी का ही चैन करना चाहिए ऐसे पौधों को ना चुने जिसमें पहले से ही किसी प्रकार का संक्रमण या वाइरल रोग फैला हुआ हो प्रतिरोधत किस्मों का उप्योग करना वाइरस प्रतिरोधी लीलियम किस्मों का उप्योग करना चाहिए वाइरल रोगों से बचने के लिए कुछ उपायों के साथ साथ कुछ साउधानिया भी बरतनी चाहिए जैसे नियमित निरिक्षन करना पौधों की आप नियमित रूप से जाच करते रहें ताकि सुरुवाती लक्षनों को पहचाना जा सके और यदि ऐसा कोई वाइरल का लक्षन पौधे में दिखाई देता है तो उसे जल से जल उचित उपायों को अपना कर उसका निवारण शुरू कर दे संतुलित खाद पौधों को संतुलित खाद दे ताकि उनकी प्रतिरोधक छमता बढ़ सके इसमें आपको ये साउधानी बरतिनी है कि आप जब पौधों को खाद दे रहे हैं तो उसमें कौन सी खाद कि समय पर कितनी मात्रा में देनी है इसकी अच्छे से जानकारी प्राप्त कर ले तो दोस्तों ये कुछ रोग थे जो हमारे लीलियम फसल में आम तोर पर देखे जाते हैं और लगते हैं जिनको हम सही समय पर पहचान कर और उचित उपायों को समय पर करके control पा सकते हैं और अपनी फसल को स्वस्थ बना सकते हैं और उसकी उपच को भी बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों ये कुछ जरूरी बाते थी लेलियम फसलों में आम तौर पर लगने वाले रोगों के बारे में और इंसेक्स के बारे में और उनके सुझावों के बारे में मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी उप्योगी लगी होगी और आने वाले समय में आपके लिए ये फाइदे मत भी होगी अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव है तो कृपया कमेंट में जरूर से लिखें और हाँ अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकल को जरूर दबाए ताकि आपको हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू सो मच